कि नामांकर का आज आखरी दिन और सारे प्रत्याशियों की गोशना के बाद में जब दूनों पार्टियों के सारे प्रत्याशी गोशित हो चुके हैं अब मैं आश्वेश्ट नहीं विश्वस्त हूं कि बारतिये जनता पार्टी प्रचंड गोवमत के साथ सरकार में आने वाली है देखे निश्चित रूप से अब की बार का चुनाव जो है वो कॉंग्रेस के भ्रष्टाचार के मुद्दे पर रड़ा जा रहे हैं कॉंग्रेस का ब्रष्टाचार और माने मोधी जी का स्वच्छ प्रशाशन देने की गैरेंटी ब्रष्टाचार के प्रती जीरो टॉल्रेंस की नीति इन दोनों के विरुद्दे चुनाव है और उस ब्रष्टाचार के विरुद्दे युद्द में जितनी भी एजuman्सीस का काम का अभिनंदन करना चाहिए, सौधत करना चाहिए, जहां तक ED का प्रेशन है, मैं आपकी जानकारी के लिए और आपके दर्शकों के जानकारी के लिए एक तत्य आपके सामने रखना चाहता हूं, कि ED ने अब तक पिछले 10 साल में मोदी जी की सरकार बनने के बाद में PMLA मे जितने केसे रजिस्टर की हैं, और जिन केसे को रजिस्टर की हैं, उसमें 96.54% कन्विक्शन रेट है, दुनिया की किसी इन्वेस्टिगेशन एजनसी में, ये कन्विक्शन की रेट, जिसमें सजा हुई और चार्शीट हुआ, ऐसी कोई भी रेट आप मुझे बता सकते हैं कोई अन पैरलल है, और उसमें भी जिन पॉलिटिकल लोगों जो पब्लिक राप्रेजेंटेटिव रहे हैं, अभी हैं या कभी रहे होंगे, उनके खिलाफ जो चार जो केसे रेजिस्टर हुएं, उसका प्रतीशत तीन से भी कम है, इसलिए जो भ्रेष्ट लोग हैं, वो अ आपने एक प्रदेश को छोड़ दिया, दिल्ली का भी उधार नहीं दिया, आपने मैं आपको दे दता हूँ, इसी तरह की बात हैं, दिल्ली में जब ईडी ने सटेंदर जेहन साब को गरफतार किया था, तब इसी तरह की बात है केजरिवाल साब ने की थी, जब मनीश जोडिया का भी बंद हो जाएगा, जिसको सुप्रीम कोर्ट तक राहत न मिले, इसका मतलब कहीं ने कहीं सबस्टेंस होगा, और अगर सबस्टेंस है तो मैं आप से पूछना चाहता हूँ, आपके दर्शकों से पूछना चाहता हूँ कि क्या करवाई होनी चाहिए कि नहीं करें कि जिस पर पर्दा डालते रहे और उसकी जान जब इडी ने करना प्रारंब की और उसका सरगरा गिरफतार हो जाता है, तो मैं आपके दर्शकों से पूछना चाहता हूँ कि क्या ये कारवाई इडी को या सीवेगा को करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, जवाब ने फिरांगे, अभी तो प्रदान मंत्री चाहरा है, कमल कफूल चाहरा है, बाह ने विधायक मिलकर कर क्यत्य करेंगे के कौन चाहरा होगा, बाध में ऑई पर्लेमेंटरी भोर्ड जिसमक हम detached टैक है लेकिन जो चाहरा होगा, वह चाहरा, ये सिरह ये मुक्यमंत्री और उसका कारे काल यश यश भी हम सब मिल करके पूरे प्राण और प्राण से उसको एंशियर करेंगे